सो गाइज अभी मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि कैसे आप कर सकते हैं अपने PUBG MOBILE GLOBAL VERSION को डाउनलोड अपने पीसी पे, EMULATOR पे। uh, मैं अभी फ़िलहाल यहाँ पे एलडी प्लेयर यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन आप किसी भी मतलब EMULATOR पे कर सकते हैं। सो, चलिए मैं शुरू कर देता हूँ वीडियो को। तो ये जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, ये अभी PUBG मोबाइल बैकग्राउंड में रन होना है मेरे। सो, आपको सबसे पहले एक लिंक खोलनी पड़ेगी जो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वो एक गूगल ड्राइव की लिंक है, कितने दिन तक अवेलेबल है मुझे नहीं पता, अगर आप वीडियो देख रहे हो तो आपको मिल जानी चाहिए, ठीक है। उसको जब आप खोलोगे तो आपका कुछ ऐसा एक ये खुल जाएगा, एक सेकंड में दिखा देता हूँ, ठीक है। ये ऐसा एक पेज खुल जाएगा, मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सो वहाँ पे जाके आपको सीधा डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपका एक ऐसा फाइल आएगा, मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। हम्म, इस तरह का एक फाइल आएगा, ये देख रहे हैं PUBG मोबाइल एल ई करके एक है, ठीक है। ये है PUBG मोबाइल का ग्लोबल वर्जन, वर्जन 1.2.0। तो इसको अगर आप ऐसे नॉर्मली ओपन करेंगे तो नहीं होगा। सो आपको क्या करना है, इसको बंद कर लेना है। फिर आपको आना है एल डी प्लेयर पे, ठीक है। मैंने ये एल डी प्लेयर खोला, एल डी प्लेयर के होम पे आता हूँ, ठीक है। एक सेकंड रुक जाओ, अभी खुल जाएगा। एल डी प्लेयर पे आता हूँ, ठीक है। ऐसे आपका एल डी प्लेयर आएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, जैसे कि आप यहाँ बहुत सारे बटन देख पा रहे हो, यहाँ पे एक ये ट्रिपल डॉट जो बटन है, यहाँ पे एक बटन आता है शेयर फोल्डर, जो मेरे को कंट्रोल और एफ फाइव दबाना पड़ता है। उस पर अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे दो फोल्डर्स के बारे में पूछेगा, एक है पीसी शेयर्ड फोल्डर, एक है Android share folder. PC share folder क्या है, जो आपके पीसी के किसी भी फोल्डर को एक्सेप्ट कर सकते हैं, मतलब उसको आप अपने एलडी प्लेयर के थ्रू चला सकते हैं। आपको यहाँ पे भी एडवांस में आना है, पीसी वाले फोल्डर को वहाँ पे मैंने यहाँ पे डाउनलोड सिलेक्ट करके रखा है, क्योंकि जो गूगल ड्राइव से मैंने डाउनलोड किया था वो यहाँ पे डाउनलोड हुआ है। और आपको एंड्रॉयड में भी उसी सेम चीज़ को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद उसके बाद आप जैसे भी खोलेंगे वहाँ पे आपका ये PUBG मोबाइल इस तरह से ओपन हो जाएगा, PUBG मोबाइल। सो उसके बाद आप खेल पाएंगे, ठीक है। अगर कोई भी आपको प्रॉब्लम हो, कोई भी अगर आपको प्रॉब्लम हो तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए। यही है फिलहाल आपको करना है। फिर से एक बार बता देता हूँ, जब आप गूगल ड्राइव से उस पर पर्टिकुलर चीज़ को डाउनलोड कर लेंगे, पर्टिकुलर एपीके फाइल को, तब आपको यहाँ शेयर फोल्डर में आना है। ये आपके किसी भी EMULATOR में होगा, ब्लू स्टैक्स पे भी है, एलडी प्लेयर पे तो मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। वहाँ पे एडवांस में जाके जहाँ पे डाउनलोड हुआ है, मेरे केस में डाउनलोड्स में ही डाउनलोड हुआ है तो मैंने डाउनलोड को चेंज कर लिया है। और ये शेयर्ड फोल्डर एंड्रॉयड मतलब ये आपका एलडी प्लेयर कौन से वाले चीज़ में एक्सेप्ट करेगा, तो वहाँ पे करना है। उसके बाद आपको नॉर्मली जाके एलडी प्लेयर बंद कर देना है। नॉर्मली जाके यहाँ पे ये PUBG वाले इसको डबल क्लिक करना है, वो सीधा एलडी प्लेयर पे खुलेगा, ठीक है। आपको यही करना है और फटाफट से बस यही करना है। तो गाइज अगर आप नए हो स्ट्रीम पे तो फटाफट से लाइक कर देना, और अगर अच्छा लगा वीडियो तो भाई सब्सक्राइब मार देना। और कोई भी क्वेरी हो, अगर आपका काम नहीं कर रहा हो तो आप मुझे ज़रूर बताएं, मैं आपकी हेल्प करने के लिए हमेशा तैयार हूँ। So thank you for watching Destroyer Gaming and Tech. Please हो सके तो लाइक और सब्सक्राइब करते हुए जाना।